नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Purity of life में और मैं नीलम शुक्ला आपका यहाँ बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों 25 मार्च से Chaitra Navratri की शुरुआत हो रही है और 2 अप्रैल तक है चैत्र की रामनवमी है 2 अप्रैल को और दसवीं पड़ेगी 3 अप्रैल को। 25 मार्च को हिंदू नववर्ष की शुरुआत हो रही है। तो ये जो समय है नवरात्र का बहुत ही शुभ समय है, बहुत ही जागृत समय होता है ये। इस समय में किसी भी तरह का कोई उपाय हम करते हैं बहुत ही जल्दी शीघ्र फलीभूत होते हैं। Navratri माँ भगवती के भक्तों के लिए साधना का पर्व है और अगर इन नौ दिनों में माँ दुर्गा के लक्ष्मी स्वरूप को प्रसन्न कर लिया जाए तो जीवन में कभी भी धन का अभाव नहीं रहता। इन नौ दिनों में माँ भगवती के नौ रूपों की पूजा की जाती है, उन्हें विधिवत पूजा करना चाहिए और साथ ही माँ लक्ष्मी स्वरूप की पूजा विशेषकर प्रतिदिन करनी चाहिए माँ दुर्गा की। दोस्तों, इस बार की जो Navratri है चैत्र की, बहुत ही शुभ संयोग लेकर आई है, बहुत ही शुभ योग बन रहे हैं इसमें। 2020 की Chaitra Navratri में बहुत सारे शुभ संयोग बन रहे हैं, जैसे कि Chaitra Navratri में चार तो सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहे हैं और एक द्विपुष्कर योग बन रहा है, पांच रवि योग बन रहे हैं। ये सभी शुभ संयोग ऐसे शुभ संयोग हैं जिनमें माँ दुर्गा की पूजा आराधना करने से कई गुना फल की प्राप्ति होती है और सभी तरह के मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। अगर इन नौ दिनों में हम माँ भगवती की पूजा आराधना करते हैं सच्चे मन से, श्रद्धा भाव से, तो और सभी तरह से शुद्ध होकर, सात्विक होकर माँ भगवती की पूजा आराधना करनी चाहिए। अगर हो सके, संभव हो तो नौ दिन के व्रत रखने चाहिए, संभव नहीं हो तो भी माँ भगवती की सुबह शाम की पूजा करनी चाहिए, आराधना करनी चाहिए। अखंड जोत अगर Navratri में आप जलाते हैं तो बहुत अच्छा, अगर नहीं जला पाते हैं अगर अखंड जोत किसी कारणवश, तो सुबह शाम शुद्ध घी का दीपक जलाएं, आरती करें माँ भगवती की कपूर से और पूजा करें दुर्गा जी की सुबह शाम, तो सभी तरह के मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है ऐसा करने से। दोस्तों, जैसे दिवाली में माँ लक्ष्मी की विशेष पूजा की जाती है, उपाय किया जाता है और उसका हमें बहुत विशेष लाभ प्राप्त होता है, वैसे ही Navratri के जो नौ दिन होते हैं बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इन नौ दिनों में किसी भी एक दिन या पूरे नौ दिन तक धन प्राप्ति के लिए छोटे-छोटे उपाय करने से माता की कृपा प्राप्त होती है। तो दोस्तों, आज के समय में बहुत से लोग कर्ज की वजह से बहुत परेशान हैं। ऐसे में Navratri में माँ भगवती की आराधना जिस भी मनोकामना से करें वह पूरी हो जाती है। इन नौ दिनों में अगर कर्ज मुक्ति के लिए, धन प्राप्ति के लिए उपाय किए जाएं तो शीघ्र ही मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। दोस्तों, कर्ज कब होता है? कर्ज तब होता है जब धन पर्याप्त नहीं आता है घर में, व्यापार में वृद्धि नहीं होती है या नौकरी में हमारे प्रमोशन नहीं मिल पाता है और खर्च बढ़ जाता है और धन कम आता है, पर्याप्त मात्रा में नहीं आता है। ऐसी स्थिति में हम कर्ज के शिकार हो जाते हैं। तो धन का आगमन अगर पर्याप्त मात्रा में होने लगे तो कर्ज तो स्वतः ही समाप्त हो जाएगा और दोबारा कर्ज लेने की स्थिति भी नहीं बनेगी।
आज जो मैं उपाय शेयर कर रही हूँ उन्हें करने से आपके घर में धन का आगमन निरंतर बना रहेगा, जिससे कर्ज भी समाप्त होगा आपका और दोबारा कभी कर्ज की स्थिति आपकी नहीं बनेगी। हमेशा घर में धन की दिनों दिन वृद्धि होगी। ऐसे शुभ उपाय हैं ये और इतना शुभ संयोग है ये कि इसमें अगर आप छोटा छोटा भी कोई उपाय करते हैं नवरात्रि में तो बहुत शीघ्र फलीभूत होते हैं। माँ भगवती की कृपा हमें शीघ्र ही मिलने लगती है इन नवरात्रों में अगर हम सात्विक होकर सभी तरह के उपाय करते हैं तो। दोस्तों, यदि आपका कर्ज बढ़ता जा रहा है तो उसके लिए मैं बहुत ही उपयुक्त और बहुत ही अचूक उपाय बताने वाली हूँ। पर उससे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है आपसे कि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और शेयर करें अपनी फैमिली, फ्रेंड्स, रिश्तेदारों के साथ। सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों, कर्ज के बारे में बात करते हैं कि कर्ज कैसे उतरेगा और धन का आगमन कैसे बढ़ने बढ़ने लगे घर में, इसके लिए अचूक उपाय करते हैं। यदि आपका कर्ज बढ़ता जा रहा है और उसके उतरने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है तो नवरात्रि में शनिवार के दिन, या अगर नवरात्रि में शनिवार नहीं आए तो ये उपाय आप किसी भी दिन कर सकते हैं। नवरात्रि में करना क्या है, मिट्टी का एक दिया लेना है, उसमें सरसों का तेल भर लें और मिट्टी के ढक्कन से उस दिए को ढक दें। इस मिट्टी के दिए को किसी नदी या तालाब के किनारे एक गड्ढा खोदकर उसमें दबा दें और मिट्टी से उस दिए को ढक दें। दिए को जलाना नहीं है, सिर्फ उसमें तेल भरकर उसे मिट्टी के अंदर दबा देना है। और जब आप ये उपाय करें तब मौन रहकर करें और ऐसे समय में करें जब कोई आपको देखे या टोके नहीं। इस उपाय से कुछ ही दिनों में कर्ज उतरने की स्थिति बनने लगेगी और धनागमन के रास्ते खुलने लग जाएंगे। नवरात्रि में जो अगला उपाय करना है वो है सप्तमी तिथि को करना है आपको। अपनी लंबाई के बराबर काला धागा लें सप्तमी तिथि को और अब इसे एक नारियल पर लपेटकर बहते जल में प्रवाहित कर दें तो शीघ्र ही कर्ज से मुक्ति मिलेगी, कर्ज उतरने की स्थिति बनने लग जाएगी। कर्ज से मुक्ति का अगला महा उपाय है नवरात्रि में मंगलवार को करना है। मंगलवार के दिन माँ दुर्गा की पूजा में 108 गुलाब के फूल माँ के चरणों में अर्पित करें और सवा किलो साबुत लाल मसूर लाल कपड़े में बांधकर अपने सामने रखें और शुद्ध घी का दीपक जलाकर माता के इस मंत्र का जाप करें। और अपने सामने जो शुद्ध घी का आपने दीपक जलाया है उसके सामने ही बैठकर आपको माता का जाप करना है। मंत्र है ओम सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबिके गौरी नारायणी नमोस्तुते। ये इतना चमत्कारी मंत्र है, अगर आप इसका जाप करते हैं तो इस जाप से आपके शीघ्र ही काम बनने लग जाएंगे और जितने भी कर्ज की स्थिति है वो कर्ज की स्थिति से आप उबरने लगेंगे। जाप करने के बाद आप मसूर की दाल को अपने ऊपर से 7 बार वार लें और किसी सफाई कर्मचारी को दान कर दें ये दाल। माँ भगवती की कृपा से शीघ्र ही आपके घर में धन का आगमन होने लगेगा और माता की कृपा से कर्ज से छुटकारा मिल जाएगा। और इस उपाय को करने से आपको कभी किसी से दोबारा कर्ज लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आपके घर में दिनों दिन धन में वृद्धि होगी, व्यापार में वृद्धि होगी।
Navratri में किसी भी मंगलवार को अगला उपाय आप करें, शाम के समय हनुमान जी की पूजा करें और हनुमान चालीसा का 108 पाठ मंदिर में बैठकर ही करना है आपको। पाठ करने के बाद मिट्टी का एक दिया लें, उसमें सरसों का तेल डालें और दो लौंग डालकर हनुमान जी की आरती करें। इस उपाय से धनागमन के रास्ते खुलने लगेंगे और आप कर्ज से मुक्त हो जाएंगे। अगला उपाय जो आपको करना है, नवरात्र में अष्टमी के दिन करना है। धन प्राप्ति के लिए नवरात्र में अष्टमी के दिन अपने घर के पूजा स्थान में उत्तर दिशा की ओर मुख करके बैठें। अपने सामने चावल को लाल कुमकुम में मिलाकर एक छोटी सी ढेरी बना लें और उस पर श्री यंत्र स्थापित करें और श्री यंत्र के सामने तिल तेल का या सरसों के तेल का नौ दीपक जला लें और श्री यंत्र की विधिवत पूजा करें। धूप, दीप, अक्षत, हल्दी, कुमकुम से श्री यंत्र का अभिषेक पूजा करें और वहीं बैठकर लक्ष्मी मंत्र का 108 बार कमल गट्टे की माला से जाप करें। मंत्र है ओम श्रीं श्रियै नमः, ओम श्रीं श्रियै नमः। पूजा समाप्ति के बाद चावल में बह, चावल को बहते जल में या नदी में प्रवाहित कर दें और श्री यंत्र को तिजोरी में रखें। इस उपाय से घर में कभी धन की कमी नहीं रहेगी और किसी भी तरीके से आपके व्यापार में वृद्धि होगी, आपकी नौकरी में तरक्की होगी और धन आगमन के बहुत सारे रास्ते आपको मिलेंगे। दोस्तों, ये सभी उपाय धन प्राप्ति के लिए अत्यंत श्रेष्ठ उपाय हैं और अगर धन का आगमन पर्याप्त मात्रा में होगा तो कर्ज की संभावना ही नहीं रहेगी और अगर कर्ज लेते भी हैं तो शीघ्र ही कर्ज उससे मुक्त हो जाएंगे इन उपायों को करने से। Navratri में ये सभी उपाय कई गुना फल प्रदान करते हैं। माँ भगवती दुर्गा की कृपा से आपको धन की कभी समस्या नहीं होगी और आपके धन में सदा वृद्धि होगी, आपकी कर्ज की समस्या दूर होगी और आप सभी परेशानियों से मुक्त हों। इसी कामना के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार दोस्तों।